गांधी नगर खाते आगामी स्पोर की अधार सप्टेम्बर तर्म्यार चौथा ग्लोबल री इन्वेश्ट रिन्यूबल एनर्जी इन्वेश्टर्स मीट एंड एक्सपो बेजार 24 तो आश्वन कर्मा मादुश्य है गांधी नगर खाते चौथो ग्लोबल री इन्वेश्ट रिन्यूबल एनर्जी इन्वेश्टर्स मीट एंड एक्सपो बेजार 24 तो आश्ये री इन्वेश्ट बेजार 24 तो आश्यार योनी समिक्षा कर्वा केंद्रिय मंत्री प्रहात जोशी बारत सरकार ना नवीन अनी नवीनी कर्णियें उर्ज्या मंत्रलाई त्यामाज गुजरा सरकार ना विवीद विफागों न उच्च अतिकार्यों साते बैठक योची ने कार्यक्रम लक्षी विवीद बाबतों नी तल्ष्पर्ष की माही की मिल्पी धतें नाग्रेकोनी भागीदारी विधार्वार त्याम उष्ट कारेक्रा में वधु भव्य बनावा मंत्री जरुरी कक्षी नों पढ़ करया है謝 गुजरात के बारे में कहा जाता है हर बार जो वईबरंग गुजरात का समिट होता है पहले से अच्छा ही होता है तो इसलिए जब दस हदार लोग दिल्ली में भाग लिये ते इससे पहले जो इन्वेस्टर मीट हुआता जब हम गुजरात में कर रहे है जो लास्ट टाइम हुआ था 2018 में उससे बहुत ही अच्छा होगा यह मेरा पूरा विश्वास है अच्छा है अच्छा है अच्छा है अच्छा है अच्छा है अच्छा करेंगे इसमें उसके बाद 40 सेशन्स होंगे जईसे मैंने कहा इन्नवति फिननि इंस्ट्रूमन रिन एमट्टम्ट रस्टेर्श मैंक्ट रोल अटिलिटरल ड्लप्रप्मिट्मेंक्स एमर्ग अच्छा है उसलार इंटिन रिस्टिर्बुट इंस्टिट्रीब है विन्ट नेन्स्टार्स सब्सक्राइब के बारे में 40 से ज्यादा सेशन होगा एक स्पेशल सेशन भी होगा वो वो स्पेशल सेशन है और एक स्टार्ट अप के बारे में भी एक स्पेशल सेशन होगा और इसमें दस सोलार एक स्टार्ट विनर जो है तो वो ये विल बी मेकिंग ए इन्वेस्टमेंट पिछ ये भी उसमें होगा अल्रेडी कुज चल रहा है रेनियूबल एनर्जी के फुशे के बारे में तो इधर इधर भी एक कुछ सेशन होगा इवेंट विल अल्सों है वेरियस स्टेट गोर्मेंट जिविंग देर फिर्म कमिट्मेंट्मेंट्स इंदी फॉर्म आफ शपत पत्र हमने सभी स्टेट गोर्मेंट को स्टेकवोल्डर्स को बैंकर्स को एक आहे शपत पत्र कितने आप फैनेंशिंग करेंगे अरद दीव न मेंन आट कि भेडिन और दी कितने कैपसिटी बढ़ाएंगे अ कि आने से पहले जो राज्यों के मुख्यमंत्री वगरा पार्टी मंत्री वगरा पॉन्टिसिपेट कररे राज्य के डेलीगेशन पाटिसिपेट कर रहे है कि बैंक और ये इदिकारी कि vivo सब लोगों से हमारा बात्चीत हुआ है कि व्याव आस्क देम टू ब्रिंग शपत पत्र कमिट्मेंट लेटर से हम को डिले हुआ है तो हमारा पॉट कि पॉट में भी गए थे हम विए बिन तो दी वेन्यू वेर दी रिनेवल एनर्जी इन्वेस्टर मीट हो रहा है उसके बाद एक रिवीव भी किया तो उसलिए I have come here beyond schedule I am sorry for that जैसे आप सब जानते हो R.E.E.D. Sunrise सेक्टर ग्लोबली अंदर लिडिशिप ऑफ प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंदर मोदी जी भारत इसमें बहुत बढ़िया काम कर रहे है तो इंडिया का जो माने प्रधान मंत्री जने कॉप 26 में पंचाम ब्रत के बारे में जो अनूंस किया था उसमें एक लक्ष है तो अचीव 500 गिगावट फ्रॉम नॉन फुसल फॉसल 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 फॉल्स तो इसलिए उस लक्ष हासिन करने के लिए तो जन मंत्री जी का जो कॉल है प्रफॉर्म प्रफॉर्म और ट्रंस्फॉर्म और रिसेंट्ली एज़ एड़र आज़सो टु इन्फॉर्म लोगों को जो हो रहा है उसके बारे में इन्फॉर्मेशन देने के लिए भी नोने कहा है तो इस सेक्टर में भी तो फार इंडिया प्रफॉर्मेशन फहतन совершCrash ainda प्रपाशन देन होर जो आजर्मराशन अधसॉर्माशन और लुक्तार खमरीं लोगों के अधस्फॉर्माशन फिर थांशितार मुष्मेशन and many projects may be around 150 gigawatt they are in the pipeline so keeping that in mind to achieve 500 gigawatt further means nearly about 300 gigawatt further bharat ko 30 lakh crore ka investment chahi 30 lakh crore ka 80 lakh crores so this is liye how many invest re investor meet fourth re investor meet mahatma mandir me 16th 17th 18th ko karra નો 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 નંરિણ નો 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 નોતારા નોનોન નોણ નોતડારહન you